हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग दोस्तों। G.S WALE BHAIYA आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर RO ARO का फुल प्रैक्टिस सेट करा रहे हैं, जिसमें Dhyeya IAS की प्रैक्टिस सेट भी हम लोग करा रहे हैं। Dhyeya IAS की प्रैक्टिस सेट में हम लोग जीएस का और हिंदी दोनों का करा रहे हैं। ये हिंदी का हम लोगों ने पाँच प्रैक्टिस सेट अपलोड कर दिया है और जीएस का ये चौथा प्रैक्टिस सेट है। इसके पहले भी हम लोगों ने दस प्रैक्टिस सेट अपलोड कर दी हैं, जिसमें पाँच हिंदी के हैं और पाँच जीएस के हैं। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट सेशन हो जाता है, क्योंकि हमने बहुत ही कम समय में फुल एक्सप्लेनेशन और MAPPING के साथ कवर कराया है सारी चीज़ें, और चारों विकल्पों को बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन भी किया है, उसका बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन सारी चीज़ें कवर की हैं। तो दोस्तों जाहिर सी बात है एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो जाता है। तो दोस्तों अब हम लोग अपने सेशन को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कथन और कारण वाला। कार्टेज आर्मेडा काफिला व्यवस्था हिंद महासागर में फ्रांसीसियों के द्वारा लागू की गई थी। हम लोग पढ़े होंगे दोस्तों, फ्रांसीसियों के द्वारा नहीं, ये पुर्तगालियों के द्वारा लागू की गई थी। ठीक है दोस्तों, तो ये पुर्तगाली, तो पहला स्टेटमेंट कथन ही गलत हो गया है। और जब भी ऐसा कभी आपको एक कंफर्मेशन आ जाए कि पहला कथन गलत हो गया है या दूसरा कथन गलत हो गया है, तो पहले दूसरे को छोड़ करके तीसरे और चौथे में आंसर मार के निकल लेते हैं आगे। तो पहला गलत हो गया, मतलब इसका डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ठीक है, लेकिन हम लोग यहाँ प्रैक्टिस कर रहे हैं तो प्रैक्टिस में पूरा अच्छे से करेंगे। इस व्यवस्था का उद्देश्य हिंद महासागर में होने वाले व्यापार को नियंत्रित करना तथा उस पर कर लगाना था दोस्तों। ठीक है, ये पुर्तगालियों के द्वारा लागू किया गया था, अकबर को भी कर लेना पड़ता था इसमें से। दूसरा है, मराठा प्रशासन में निम्नलिखित में से किस कर के बदले पड़ोसी राज्यों को मराठा के आक्रमण तथा लूटपाट से बचने का आश्वासन प्राप्त हो जाता था? तो चौथ होता था दोस्तों। ठीक है, चौथ एक बटे चार भाग लिया जाता था, जिससे मराठा लोगों की सुरक्षाओं को सुनिश्चित करते थे, और सरदेशमुखी एक बटे दस भाग लिया जाता था। ठीक, तीसरा है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक उत्तरकालीन मुगल सम्राट मोहम्मद शाह रंगीला के संबंध में सत्य नहीं है? मोहम्मद शाह रंगीला, मोहम्मद शाह रंगीला 1719 से 48 के बीच में शासन करता है दोस्तों। इसको रंगीला भी कहा जाता है। ठीक है, इसका उपनाम रंगीला है, क्यों कहा जाता है अभी विकल्प भी बताएगा। ठीक, इसके शासनकाल में हिजड़ों तथा महिलाओं के एक वर्ग का प्रभुत्व था, सही बात है, मतलब ये स्टेटमेंट सही है, लेकिन क्या पूछा क्या गलत है। ठीक है, यह मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सम्राट था, ये भी सही है, क्योंकि मयूर सिंहासन तख्ते ताउस का निर्माण शाहजहां ने करवाया था, और इसी मयूर सिंहासन और तख्ते ताउस को लूट करके नादिर शाह ले गया था जब सत्रह सौ उनतालीस में उसने दिल्ली पर आक्रमण किया था, और वहीं से कोहिनूर हीरा भी ले गया था। ठीक है, इसके शासनकाल में ही नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया, ये भी स्टेटमेंट सही है। और इसने अंग्रेजों को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार की सुविधा प्रदान की, ये गलत स्टेटमेंट हो जाएगा, और गलत ही पूछा है तो डी आंसर इसका सही हो जाएगा। शुल्क मुक्त व्यापार करने की व्यवस्था फर्रुखसियर के द्वारा की गई थी। ठीक है, चौथा है, सुगौली की संधि का संबंध किससे है? तो सुगौली का संबंध आंग्ल नेपाल युद्ध से है। आंग्ल नेपाल युद्ध मतलब 1816 में हुआ था सुगौली की संधि, उस समय लॉर्ड हेस्टिंग्स था। ठीक, पांचवा है, निम्नलिखित संस्थाओं की स्थापना का सही कालक्रम के हिसाब से एक विकल्प सत्य बताना है, ठीक है, कालक्रम बताना है। प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज आत्माराम पांडुरंग ने स्थापित किया था। अब हम लोग नाम तो हमको याद है आत्माराम पांडुरंग, लेकिन हम लोग कौन किस संस्था का स्थापना करते हैं ये भूल जाते हैं। तो पा से पांडुरंग और पा से प्रार्थना समाज, ठीक है, तो आत्माराम पांडुरंग हो जाते हैं। प्रार्थना समाज की स्थापना कब करते हैं ये? 1867 में दोस्तों। तत्वबोधिनी सभा, तत्वबोधिनी सभा देवेंद्र नाथ टैगोर करते हैं, कब करते हैं ये? 1839 में करते हैं, ठीक है, ये हो गया। परमहंस मंडली, पा से परमहंस, पा से पांडुरंग, तो इसके भी आत्माराम पांडुरंग है, तुरंत नोट कर लीजिएगा जो भी मिलेगा, ठीक है। इसकी स्थापना भी 1849 में हुई थी। और ब्रह्म समाज आप लोगों को पता होगा, राजा राम मोहन राय 1828 में। तो सबसे पहले चौथा आता है, फिर आता है दूसरा, तो चार दो आता है, ये ये कैंसिल हो गया, फिर उनचास आ जाता है, चार दो तीन एक आ जाता है दोस्तों, ठीक है, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक। ऐसे ही कई अभी तक हम लोग पढ़ चुके हैं, कितनी संस्थाएं हैं, कौन स्थापना किया है, सारी चीजों को आपको रिवाइज करना है। पिछले सेशंस में भी हम बहुत अच्छे तरीके से बता चुके हैं कैसे याद करना है। अब जैसे आत्माराम पांडुरंग में हम कंफ्यूज होते हैं या नहीं याद होता है, तो पा से पांडुरंग हो गया, पा से प्रार्थना समाज हो गया, पा से परमहंस मंडली हो गया, बस इसका सन याद करना है, ठीक है। प्रार्थना समाज 1867 में है और परमहंस मंडली 1849 में। तत्वबोधिनी नी नाइन आ रहा है तो 1839, ठीक, ऐसे याद कर सकते हैं दोस्तों। जब हम लोग याद करते हैं ना, अगर कंसंट्रेट होकर पढ़ते हैं, एकाग्रचित होकर पढ़ते हैं, तो ऑटोमेटिक पढ़ाई से हमारा रिलेशन बन जाता है। जो भी फैक्ट होता है, जो भी कॉन्सेप्ट होता है, हमारा रिलेशन उससे बन ही जाता है। तो वो चीज़ें हमारे, हमको विजुलाइज हो जाती हैं, हमको याद हो जाती हैं, हमारे अवचेतन मन में चली जाती हैं। तो ढंग ढंग से पढ़ना है, एकाग्रचित होकर, ठीक है, फुल कंसंट्रेट के साथ। ऐसे ही प्रार्थना समाज, जैसे प्रार्थना समाज हमको किसी ने बताया नहीं, पासे प्रार्थना पासे पांडुरंग खुद आ गया, ठीक है। तो ऐसे आप लोगों को भी सारी चीजें धीरे धीरे करके आ जाएंगी, ठीक। सिक्स्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आनंद मठ उपन्यास की कथावस्तु सन्यासी विद्रोह पर आधारित थी, बिल्कुल सही बात है। वंदे मातरम गीत आनंद मठ से ही लिया गया है, ये भी सही है। और आनंद मठ के लेखक बंकिम चंद्र चटर्जी हैं, तो सत्य कथन बताना है, तो तीनों कथन इसके सत्य हो जाएंगे, ठीक है। सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित वायसरायों में से कौन सा एक साहित्यकार एवं कवि भी था जो अपनी रचनाएं ओवन मेरिडिथ के नाम से लिखता था? बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉर्ड लिटन आ जाता है। लॉर्ड लिटन का कार्यकाल 1876 से 80 के बीच में था और इसी के समय में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया था। हम लोग पढ़े हैं पिछले, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया था मातृभाषाओं पर, मातृभाषा में जो समाचार पत्र प्रकाशित होते थे उन पर प्रतिबंध लगाने के लिए। और इसी वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का समर्थन किसने किया था? The pioneer ने किया था, ठीक है, लॉर्ड एलन के द्वारा स्थापित किया गया था, ठीक। ये हम लोग पिछली क्लास में भी पढ़ चुके हैं, ठीक।
आठवां है, निम्नलिखित क्रांतिकारी संगठनों में से किस एक की स्थापना विदेश में हुई? बहुत इंपॉर्टेंट है, विदेश में हुई इंडियन इंडिपेंडेंस लीग 1942 में हुई थी, जापान में हुई थी दोस्तों, ठीक है। Indian home rule society, home rule, home rule का मतलब 1905 में स्वदेश आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन चल रहा था ना उस समय 1905 में, तो 1905 में होम रूल मतलब ब्रिटेन में हुई थी ये। अब हमारा होम रूल और ब्रिटेन से ऑटोमेटिक संबंध बन गया, हमको याद हो गया है। अब यूनाइटेड इंडिया हाउस तो हमने यूएसए से याद कर लिया यूनाइटेड इंडिया हाउस, और यूनाइटेड इंडिया हाउस की स्थापना 1908 में होती है, ठीक, तो ये याद हो गया। और तो उपरोक्त सभी इसके आंसर हो जाएगा, ठीक है। नाइन्थ है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सत्य शोधक समाज का मुख्य उद्देश्य था? सत्य शोधक समाज महाराष्ट्र में जाति विरोधी आंदोलन था, तो सी इसका ऑप्शन सही हो जाएगा, ज्योतिबा राव फुले के द्वारा किया गया था, ठीक। दसवां है, एक वर्ष में स्वराज का नारा महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन के दौरान दिया गया था। असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 से शुरू हुआ और 22 तक चला दोस्तों। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में हुआ था, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में और दिल्ली चलो आंदोलन 1940 में हुआ था, ठीक। ग्यारहवां क्वेश्चन आ जाता है, अशोक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। अशोक के समय में मौर्य काल में प्रांतों की संख्या 5 थी, बिल्कुल सही है, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम और मध्य। अभी बता देते हैं। मास्की के लघु शिलालेख में अशोक ने स्वयं को बौद्ध शाक्य कहा, ये भी सत्य है। तो ग्यारहवां का क्या हो जाएगा, एक और दो दोनों सत्य हो जाएगा, ठीक है। जो प्राच्य था इनका, जो प्राच्य मतलब पूर्वी, पूर्वी का पाटलिपुत्र इनकी राजधानी थी, ठीक है, ये ध्यान देना है। उसके बाद आ जाता है कलिंग, कलिंग की राजधानी तोसली थी, ठीक है, कलिंग एक प्रांत था, उसकी राजधानी क्या थी, तोसली थी, ठीक है। उसके बाद आ जाता है अवंती, अवंती हम लोग महाजनपद में भी पढ़े हैं, अवंत की राजधानी क्या थी, उज्जैनी थी दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान देना है। उसके बाद आ जाता है उत्तरापथ, उत्तरापथ की राजधानी थी तक्षशिला थी, ठीक है, तक्षशिला थी उत्तरापथ की राजधानी, हम लोगों को ये ध्यान देना है। उसके बाद आ जाता है दक्षिणापथ, दक्षिणापथ के बाद दक्षिणापथ, दक्षिणापथ की राजधानी थी सुवर्णगिरी, ठीक है, ये हम लोगों को ध्यान देना है। अब बारहवां क्वेश्चन है, नीचे दिए कथन कारण वाला है। सरस्वती ऋग्वैदिक आर्यों की सर्वाधिक पवित्र नदी थी, बिल्कुल स्टेटमेंट सही है, क्योंकि सरस्वती नदी का ऋग्वेद में 3 बार उल्लेख किया गया, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो जब ये गलत हो गया तो ए सही है और आर गलत है, ये हो जाएगा। दोस्तों सिंधु सभ्यता में जो सरस्वती नदी थी सबसे पवित्र नदी थी, लेकिन पूछता है सबसे महत्वपूर्ण नदी थी तो सिंधु नदी थी, ठीक है, ये ध्यान देना, सबसे महत्वपूर्ण सिंधु, सबसे पवित्र सरस्वती। गंगा नदी का उल्लेख एक बार किया गया है, यमुना नदी का उल्लेख 3 बार किया गया, ठीक है। प्रसिद्ध लेखक हरिभद्र किस एक के शासक राज्यसभा में निवास करते थे? धर्मपाल के राज्यसभा में ये हरिभद्र निवास करते थे, ठीक है। और धर्मपाल के द्वारा विक्रमशिला विश्वविद्यालय की और सोनपुर विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई गई थी, ठीक। चौदहवां है, सल्तनत कालीन निम्नलिखित करों में से कौन सा एक गैर मुस्लिम कृषकों से लिया जाता था? ध्यान देना है, गैर मुस्लिम कृषक हैं, जजिया मत लगा के चले आइएगा, क्योंकि जजिया एक प्रकार का धार्मिक कर था और गैर मुस्लिमों से जजिया कर लिया जाता था। ये खराज हो जाएगा, खराज कृषकों पर लिया जाता था कर, और जो गैर मुस्लिम कृषक थे उनसे लिया जाता था।
और ये जो खुम्स होता था, खुम्स युद्ध में लूट का धन होता था, ठीक है, और जकात मुस्लिमों से लिया जाता था, ठीक। पंद्रहवां है, आधुनिक भारतीय इतिहास में निम्न घटनाओं को पहले से बाद के क्रम में बताना है। नेहरू रिपोर्ट आया था 28 अगस्त 1928 को, ठीक है, नेहरू रिपोर्ट। अगस्त प्रस्ताव 1940 में, क्रिप्स प्रस्ताव 1942 में और वेवेल योजना 1945 में। तो इसका सी ऑप्शन दोस्तों सही हो जाएगा। सोलहवां है, विश्व के सबसे बड़े महाकाव्य महाभारत के किस पर्व में गीता का उल्लेख है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो भीष्म पर्व में आता है, ठीक। सत्रहवां देखते हैं, कौन सा एक युग में सही सुमेलित नहीं है, ढंग से पढ़ना है पूरा क्वेश्चन, ठीक। खुफिया नवीस गुप्तचर, गुप्त पत्र लेखक था खुफिया नवीस, कह सकते हैं सही है ये, ठीक है। वाकिया नवीस सूचना अधिकारी था, ये भी सही है। मिर ए बर वन अधीक्षक था दोस्तों, ये भी सही है, ठीक। और मुशरिफ समाचार लेखक था, ये गलत हो जाएगा और गलत स्टेटमेंट ही पूछा है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। मुशरिफ था दोस्तों सहलेखाकार, मुशरिफ था सहलेखाकार, और जो समाचार लेखक का था वो सवानिह निगार था, सवानिह निगार था। तो ये हम लोगों को एक्स्ट्रा मिला है, आप लोग इसको तुरंत नोट कर लीजिए। मिर ए बर, बर बा से शुरू होता है तो वन अधीक्षक याद कर सकते हैं, ठीक है। वाकिया नवीस हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, सूचना अधिकारी, खुफिया नवीस तो गुप्त पत्र लेखक होगा, ठीक है। अठारहवां है, निम्नलिखित में से किस युद्ध में शेर खान ने हुमायूं को पराजित कर आगरा और दिल्ली पर अधिकार कर लिया? तो बिलग्राम में बताए थे, याद कराए थे, बिलग्राम में पंद्रह पंद्रह सौ चालीस में युद्ध होता है बिलग्राम का, और इसी बिलग्राम के युद्ध में हुमायूं बिल में घुस गए, मतलब भारत छोड़ दिया, ठीक है। तो बिलग्राम के ही युद्ध में, और इसी को कन्नौज का युद्ध भी कहा जाता है। चौसा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस में, ये ध्यान रखना है। और चंदेरी का युद्ध बाबर और मेदिनी राय के बीच में हुआ था, पंद्रह सौ अट्ठाईस में हुआ था, ठीक है। और घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस में हुआ था, ठीक है। ये देख लेते हैं, पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था 1526 ईस्वी में हुआ था, इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में, ठीक है। और खानवा का युद्ध हुआ था 1527 में, और चंदेरी का युद्ध हुआ था 1528 में, घाघरा का युद्ध हुआ था 1529 में महमूद लोदी के बीच में, ये ध्यान देना। और इसको कैसे याद कर लेते हैं, पानी पिए खाना खाए चल दिए घर को, है कि नहीं, ऐसे याद कर सकते हैं, पानी पिया खाना खाया चल दिए घर को, ठीक है। और जो हुमायूं के द्वारा जो लड़े गए युद्ध थे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछता है, हुमायूं द्वारा लड़ा गया युद्ध जो देवरा का युद्ध था 1531 में या 32 में भी आता है, ठीक है, 31 32 में दोनों आता है देवरा का युद्ध। उसका चौसा का युद्ध आता है पंद्रह में, ठीक है। फिर कन्नौज, इसी को बिलग्राम का युद्ध कहते हैं। इसी के बाद जो है दोस्तों हुमायूं भारत छोड़ के चला गया और शेरशाह का दिल्ली और आगरा पर कब्जा हो गया था, ठीक है। कन्नौज का युद्ध या बिलग्राम का युद्ध दोनों एक ही बात है। उसके बाद मच्छीवाड़ा का युद्ध होता है 1555 में। फिर बहुत इंपॉर्टेंट युद्ध आता है सर हिंद के युद्ध में, हिंद में वापसी होती है हुमायूं की।
यहाँ से आप ये रिलेट करके मतलब बिलग्राम के युद्ध में बिल में चले गए, चले गए और सरहिंद में आ गए, हिंद में वापसी हो गई, ऐसे याद कर सकते हैं, 1555 में हुआ था, ठीक है। उन्नीसवां है, निम्न में किस एक सूफी विचारधारा से संबंधित शब्द है? मुरीद, बाशरा खान का उपरोक्त सभी है। जैसे हम लोग हिंदू धर्म कहते हैं ना गुरु और शिष्य, तो मुरीद और पीर होता था, मुरीद का मतलब शिष्य होता था, ठीक। खानकाह मतलब जैसे मठ होते हैं हिंदू में, बौद्ध में, ऐसे ही वहां खानकाह होता था। बाशरा और बेशरा, बाशरा का मतलब होता है बाशरा और बेशरा, इसको याद करते हैं, बेशरा को आप बेवफा से याद, ठीक है। तो बेशरा बेवफा, बेशरा का मतलब शरा मतलब शरीयत, तो बेशरा का मतलब जो शरीयत के कानूनों में विश्वास ना करता हो वो बेशरा है, और बाशरा हो जाता है जो शरीयत के कानूनों में विश्वास करता हो। कहते नहीं बाइज्जत बरी करते हैं, तो बा मतलब होता है सहित, इज्जत सहित इनको बरी किया जाता है, ठीक। बीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित पल्लव शासकों में से कौन से कालक्रम के अनुसार अंतिम स्थान पर आता है? पल्लव के जो संस्थापक थे वो सिंह विष्णु थे। सिंह विष्णु के बाद आते हैं महेंद्र वर्मन, महेंद्र वर्मन के बाद आते हैं नरसिंह वर्मन, और नरसिंह वर्मन के बाद आते हैं परमेश्वर वर्मन, फिर परमेश्वर वर्मन के बाद आते हैं नंदी वर्मन, ठीक है। तो इसके सबसे आखिरी शासक हो जाते हैं नंदी वर्मन, ये ध्यान देना है। इक्कीसवां है, निम्नलिखित युगों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? फरैजी आंदोलन 1819 में हुआ था, बिल्कुल सही बात है। फरैजी आंदोलन बंगाल में हुआ था, दादू मियां और शरीयतुल्लाह ने किया था, ठीक है। तयूनी आंदोलन 1890 में नहीं हुआ था दोस्तों, तयूनी आंदोलन अठारह सौ उनतालीस में हुआ था। अठारह सौ उनतालीस में अभी पढ़ चुके हैं, क्या हुआ था? तत्वबोधनी सभा की स्थापना हुई थी, ठीक है। ये गलत हो गया और गलत पूछा है तो यही आंसर इसका हो जाएगा। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय या अलीगढ़ आंदोलन 1875 में सर सैयद अहमद खान के द्वारा हुआ था, और अहमदिया आंदोलन 1889 और 1890 में हुआ था, ये भी सही है, और गुलाम अहमद इसके संस्थापक थे, ठीक है। बाईसवां आ जाता है, कुषाण वंश के किस शासक के सिक्कों पर शिव, स्कंद तथा विष्णु आदि की आकृतियां उत्कीर्ण मिलती हैं? तो हुविष्क की मिलती हैं, ये ध्यान देना है। और कुजुल कदफिसेस ने स्थापना की थी, का से कुषाण वंश, का से कुजुल कदफिसेस ने स्थापना की थी, और कनिष्क ने स्थापना नहीं की थी। कनिष्क सबसे प्रतापी शासक था कुषाण वंश का, ठीक है। तेईसवां है, गुप्त शासन के दौरान पुलिस विभाग का सर्वोच्च अधिकारी होता था दंडपाशिक होता था। दंडपाशिक कहते हैं ना पुलिस विभाग, तो पुलिस पास से पुलिस, पास से पिशाच, तो पिशाच को पकड़ने का काम पुलिस कर सकती है, ठीक है। तो दंडपाशिक था, पुलिस विभाग का सर्वोच्च अधिकारी होता था। और महादंड नायक जो सर्वोच्च न्यायालय मान सकते हैं या न्यायालय मान सकते हैं इसको, ठीक है, न्याया न्यायाधीश होता था महादंड नायक। महाबलाधिकृत मतलब जो बलशाली हो, सेनापति होता था, ठीक है। चौबीसवां है, कथन कारण वाला है, अरुण ग्रह को लेटा हुआ ग्रह भी कहते हैं, सही बात है, क्योंकि यह अपने धुरी पर अधिक झुका हुआ है, कथन कारण सही है और व्याख्या भी कर रहा है। पच्चीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उष्णकटिबंधीय घास के मैदान का उदाहरण नहीं है? पंपास नहीं है दोस्तों, ठीक है, घास के मैदान हो गए, ये देखिए पंपास दोस्तों अर्जेंटीना में है, ये देखिए, तो अर्जेंटीना उष्णकटिबंध में नहीं आता है, मतलब ये देखिए ये साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा हो गई और ये साढ़े तेईस डिग्री मकर रेखा हो गई, ठीक है। ये मकर है और ये कर्क रेखा, इसी के बीच में जो आता है वो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान आते हैं। तो लानोस आ जाता है, लानोस वेनेजुएला में है, कंपास ब्राजील में आ जाता है, सेल्वास पेरू चिली के बीच में आ जाता है, ठीक है। पंपास अर्जेंटीना में आता है, पंपास उष्णकटिबंधीय नहीं है, पंपास शीत कटिबंधीय है, ठीक है, शीत घास के मैदान है, ठीक है। वेल्ड दक्षिण अफ्रीका में आता है, डाउन्स भी ऑस्ट्रेलिया में आ जाता है, ये हम लोगों को ध्यान देना है। और जो शीत कटिबंधीय घास के मैदान है उसमें प्रेरी, स्टेपीज और हंगरी आ जाता है दोस्तों, ठीक है। और भारत में भी आ जाता है, बुग्याल आ जाता है भारत में, ठीक। छब्बीसवां आ जाता है मूलाभ मेघ, जिन्हें मदर ऑफ पर्ल क्लाउड्स कहा जाता है, वायुमंडल की किस संरचना में पाई जाती है? तो वायुमंडल की ये समताप मंडल में पाई जाती है और इन्हों नेक्रियस क्लाउड भी कहा जाता है, ठीक है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना, मिशिगन झील पूर्णतः यूएसए में स्थित है, सही बात है। टिटिकाका झील बोलिविया और पेरू की सीमा पर स्थित है, ये भी सही है। और फिनलैंड की झील की फिनलैंड को झीलों की वाटिका कहते हैं, ये भी सही है। तो पूछ रहा है असत्य कथन बताना है, तो इनमें से कोई भी असत्य नहीं है, मतलब सब इसमें सत्य है, ठीक है। यूएसए की पांच बड़ी झीलें हैं, ये सुपीरियर झील है, ये देखिए ये बॉर्डर जा रही है यूएसए और कनाडा के बीच में, और ये मिशिगन झील है, पूरी की पूरी मिशिगन झील यूएसए में स्थित है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये झीलें दोनों के बॉर्डर पर हैं, सुपीरियर हो गया, ह्यूरॉन हो गया, ईरी, ओंटेरियो, ठीक है। और इसमें क्रम भी पूछा जाता है, क्रम भी आपको याद रखना है, आप इसको होम्स से याद कर सकते हैं, ठीक है। होम्स से ह्यूरॉन हो गया, ओ से ओंटेरियो हो गया, एम से मिशिगन, ई से ईरी और एस से सुपीरियर हो गया, ठीक है। ये जो पेरू और बोलीविया के बीच में है ये टिटिकाका झील है, यहाँ पर टिटिकाका झील है, ठीक है। अट्ठाईसवां देखते हैं, निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी गरजती चालीसा हवाओं के मार्ग में पड़ती है? तो गरजती चालीसा मतलब 40 डिग्री अक्षांश पर पड़ती है, 40 डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर गरजती चालीसा हो जाएगी। प्रचंड पचासा 50 डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर और चीखता साठा 60 डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर पाई जाती है, ठीक है। तो इसमें कौन सा इनके मार्ग में पड़ती है? वेलिंगटन पड़ती है दोस्तों, ठीक है, वेलिंगटन न्यूजीलैंड में है, ठीक। उनतीसवां आ जाता है, निम्नलिखित में से कौन अन्य तीन की तुलना में सबसे कम सूर्य के प्रकाश को परावर्तित करता है? तो गहरे सागर सबसे कम सूर्य को प्रकाश को परावर्तित करते हैं, ठीक है। बताना है कौन सा एक युग्म सही सुमेलित है। सेमांग न्यूजीलैंड में नहीं है, सेमांग कहाँ है? सेमांग मलेशिया में है, ठीक है, तो सेमांग मलेशिया में है। माओरी न्यूजीलैंड में है, ठीक। बोरो ब्राजील में ही है, तो इसका यही सी ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि सही पूछा ही है, तो बोरो ब्राजील में हो गया। बंतू दोस्तों श्रीलंका में नहीं है, बंतू अफ्रीका महाद्वीप में है, ठीक है। इकतीस हो गया, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक तत्वों के संदर्भ में किस कौन कथनों पर विचार करना है? संविधान निर्माताओं ने यह विचार 1937 में निर्मित आयरलैंड के संविधान से लिया, बिल्कुल सही है। आयरलैंड के संविधान में से अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया गया, ये गलत हो जाएगा। अमेरि-, आयरलैंड के संविधान में इसको स्पेन से ग्रहण किया गया था, ठीक है। तो सत्य नहीं है पूछा है तो दूसरा ही सत्य नहीं है, ठीक। बत्तीसवां है, नीचे दिए गए कथन कारण वाला है। आपात की उद्घोषणा के राजनीतिक तंत्र पर तीव्र और दूरगामी प्रभाव पड़ते हैं, सही बात है। जब, क्योंकि जब आपातकाल की उद्घोषणा लागू होती है तब केंद्र राज्य के सामान्य संबंधों में मूलभूत परिवर्तन हो जाते हैं, बिल्कुल सही बात है और कथन कारण की व्याख्या भी करता है। आपातकाल के दौरान अनुच्छेद 250 के अंतर्गत राज्य सूची के विषयों पर केंद्र कानून बना सकती है दोस्तों, ठीक। तैंतीसवां है, संसद में बजट पारित होने के स्तरों को क्रमानुसार व्यवस्थित करना है। तो इसमें सबसे पहले क्या किया जाता है, बजट का प्रस्तुतिकरण किया जाता है दोस्तों, ठीक। तो सबसे पहले क्या किया जाएगा, बजट का प्रस्तुतिकरण किया जाएगा, फिर आम बहस होगी उस पर, ठीक है। आम बहस के बाद फिर उसमें विभागीय समितियों के पास जाएगा, उसकी जांच करेगी, ठीक। दो एक पांच हो गया। फिर अनुदान की मांग पर मतदान होता है, फिर जो भी मांग की जाएगी उस, उसको अनुदान की मांग के रूप में उस पर मतदान किया जाएगा। जब उसको पारित कर दिया जाता है तो उसको विनियोग विधेयक कहते हैं, ठीक। और जब विनियोग विधेयक, विनियोग विधेयक छठा है, ठीक, विनियोग विधेयक पारित हो जाता है, फिर उसको वित्त विधेयक के रूप में पारित किया जाता है दोस्तों, ठीक है। तो दो एक पांच तीन छः चार कहीं है तो बी जगह इसका आंसर सही हो जाएगा। चौंतीसवां है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो इलाहाबाद ही सही सुमेलित नहीं है, इसका हुआ था अठारह में, ठीक है। हिमाचल प्रदेश का गठन ही उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था, हम लोग पढ़ चुके हैं, तो उन्नीस सौ इकहत्तर इसका सही है। जम्मू कश्मीर का 1928 में और पटना का 1916 में हुआ था, पटना उच्च न्यायालय 1916 में स्थापित हुआ था, ठीक। पैंतीसवां है, वित्त आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारत के संविधान के अनुच्छेद 280 के अंतर्गत अर्ध न्यायिक निकाय के रूप में वित्त आयोग की व्यवस्था की गई, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। इसका गठन राष्ट्रपति द्वारा हर चौथे वर्ष, गलत है, पांचवें वर्ष किया जाता है, ठीक। तो ये वाला गलत हो जाएगा, तो सत्य पूछा है तो केवल एक इसका सत्य हो जाएगा, ठीक है। तीसवां है, वोहरा समिति का संबंध राजनेताओं आपराधिक गतिविधियों के बीच साठगांठ से था, मतलब राजनीति के अपराधीकरण को रोकने की बात 1993 में की गई थी। सैंतीसवां है, जस्टिस के एम पुट्टास्वामी बनाम भारत संघवाद का मुख्य उत्पाद क्या है? इसमें पुट्टास्वामीवाद में निजता के अधिकार को अनुच्छेद 21 को मूल अधिकार के रूप में दर्जा दिया गया था। और इसमें क्या कहा जाता है कि आधार मेटा डेटा को छह माह से अधिक संग्रहित नहीं किया जा सकता है, तो इसका बी छह माह से ज्यादा संग्रहित नहीं किया जाएगा, ठीक। अड़तीसवां है, किसी निर्वाचन क्षेत्र में अधिकतम कितने प्रत्याशियों का चुनाव संचालन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन द्वारा कराया जाता है? तो इसका 64 सही हो जाएगा, ठीक है। 39 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक इकोटोन का उदाहरण? तो घास भूमियां, ज्वार नदमुख और नदी तट तीनों इकोटोन के उदाहरण है, ठीक। निम्न देशों में से किस देश की समुद्री तटरेखा नहीं है? लाइबेरिया, उरुग्वे अंगोला की, बोलिविया की नहीं है, बोलिविया बीपी, बोलिविया और पराग्वे दोस्तों कौन है? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के भू आवेष्टित क्षेत्र है, मतलब भूमि से घिरे देश हैं, ठीक है। इकतालीसवां है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो कर्माडेक गर्त उत्तरी प्रशांत महासागर में, सुंडा गर्त हिंद प्रशांत हिंद महासागर में है, सही है। प्यूर्टो रिको गर्त अटलांटिक महासागर में है, ये भी सही है। यूरेशियन बेसिन आर्कटिक महासागर में है, ये भी सही है। और कर्माडेक गर्त उत्तरी प्रशांत महासागर में नहीं है, ये दक्षिणी प्रशांत महासागर में है, ठीक है। बयालीसवां हो जाएगा, कौन सा एक विषय संघ सूची से संबंधित नहीं है? युद्ध एवं संधि है, ये संघ सूची से है। कृषि सिंचाई सड़कें यही नहीं है, ठीक है। तो बी आंसर इसका सही हो जाएगा। हवाई, डाक तार, टेलीफोन ये है, बैंक, बीमा खाने ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक। फोर्टी थर्ड राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल पद ग्रहण की तारीख से छह वर्ष एवं बासठ वर्ष की आयु तक होता है, ठीक है। चौवालीसवां, भारत की स्थलीय सीमा से लगे पड़ोसी देश, स्थलीय सीमा से लगे पड़ोसी देश सात हैं दोस्तों, और टोटल वैसे नौ हैं, और जो समुद्री सीमा आ जाती है उसमें श्रीलंका और मालदीव भी आ जाता है, ठीक। पैंतालीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा एक महाराष्ट्र राज्य में स्थित नहीं है? बालाघाट पहाड़ी है, सतमाला है, हरिश्चंद्र, मैकाल पठार नहीं है। मैकाल पठार मध्य प्रदेश में है, ठीक है। जैसे ये सतपुड़ा पहाड़ी हो गया, ये गाविलगढ़ पहाड़ी हो गया, ठीक। सतमाला पहाड़ी, अजंता पहाड़ी, हरिश्चंद्र पहाड़ी, बालाघाट पहाड़ी, महादेव पहाड़ी, ये सब किसमें है? ये सब महाराष्ट्र में है, और मैकाल पहाड़ी मध्य प्रदेश में है, ठीक। छियालीसवां है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सा एक अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है? तो नर्मदा नदी सबसे बड़ी नदी है जो अरब सागर में गिरती है, ठीक है। सैंतालीसवां है, ढलानों पर मिट्टी के कटाव का परिणाम निम्नलिखित तरीकों से होता है। तो सबसे पहले नाली, फिर अवनाली, फिर घाटी बनती है, ठीक है। तो सैंतालीसवें का डी सही हो जाएगा। अड़तालीस है, ग्लोबल एनवायरनमेंट आउटलुक प्रकाशित किया जाता है यूएनईपी के द्वारा, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम के द्वारा, ठीक है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो जनजातियां हैं, ओंग अंडमान निकोबार में है, सही सुमेलित है ये। हलाम त्रिपुरा में है, पिछली बार भी पढ़ चुके थे, सही सुमेलित है। लेप्चा सिक्किम में है, सही है ये भी। और गद्दी गुजरात में नहीं है, गद्दी हिमाचल प्रदेश में है, हम लोग पढ़ चुके हैं, तो ये गलत हो जाएगा। और गलत पूछा है तो पचास उनचास का डी सही हो जाएगा, ठीक। पचास है, दैनिक तापांतर भारत के किस क्षेत्र की जलवायु की विशेषताओं में से एक है? मतलब दैनिक तापांतर राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में दैनिक तापांतर बहुत अधिक होता है, ठीक। इक्यावन है, सूरमा घाटी और मेघना घाटी स्थित है, तो ये मेघालय के पठार में स्थित है, ठीक है। ये जो शिलांग का पठार है यहीं पर सूरमा घाटी है, यहीं पर मेघना घाटी है, ठीक है, ये हो गया, तो यहीं पर स्थित है, ठीक। बावन, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के अनुसार पेंजिया और अंगा, पेंजिया का विभाजन अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड में कब हुआ था दोस्तों? इसका आंसर इन्होंने कार्बोनिफेरस काल में दिया है, वैसे इसका आंसर जुरासिक काल में सही है, ठीक। तिरपन में निम्नलिखित में से किस एक को राष्ट्रपति चुनाव हेतु तो निर्वाचक मंडल में शामिल नहीं किया जाता है? ये लोग हम लोग, ये क्वेश्चन हम लोग राष्ट्रपति के भी पिछली क्लास में हम लोग ये पढ़ चुके हैं।
तो किसको शामिल नहीं किया जाता है? संसद के मनोनीत जहीं जहां भी आएगा बाहर कर देंगे, नहीं शामिल किया जाता है। राज्य की विधानसभा के मनोनीत जहां आएगा बाहर कर देंगे, और राज्य विधान परिषद जहां आएगा बाहर कर देंगे, मतलब उपरोक्त सभी इसके बाहर हो जाएंगे, ठीक है। चौवन है, निम्नलिखित में से किस एक अनुच्छेद में यह वर्णित है कि धन विधेयक लोकसभा में ही प्रस्तावित किया जा सकता है, राज्यसभा में नहीं? तो अनुच्छेद 109 में धन विधेयक के संबंध में इसकी प्रक्रिया दी गई है। अनुच्छेद 110 में धन विधेयक है, 108 में संयुक्त अधिवेशन है और 111 में धन वित्त विधेयक को पारित करने के संबंध में राष्ट्रपति के अधिकार दिए गए हैं, ठीक है। पचपन में है, सुमेलित करना है राज्य और लोकसभा की सीटें। तो दोस्तों तमिलनाडु, राजस्थान, हमको पता है इसमें सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में है अड़तालीस है, तो चौथे का एक हो जाएगा, मतलब ये वाला बाहर हो जाएगा। और उसके बाद अब हम लोग देख सकते हैं तमिलनाडु, राजस्थान और गुजरात में दोस्तों सबसे ज्यादा जनसंख्या कहाँ हो रही होगी लगभग लगभग तो तमिलनाडु में होगी, तो तमिलनाडु में उनतालीस हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान देना है। तो एक पहले का चौथा कहाँ हो जाएगा, पहले का चौथा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और मान लीजिए ये भी नहीं पता है तो राजस्थान और गुजरात में सबसे कम किसमें होगा, तो राजस्थान और गुजरात में राजस्थान में सबसे कम होगा, तो राजस्थान में दो हो जाएगा, पच्चीसवां हो जाएगा, ठीक है। तो दूसरे का दो कहीं भी है ये हो जाएगा, ठीक। तो इस तरीके से आप लोग गुजरात में छब्बीस है, इस तरीके से आप लोग इसका आंसर कर सकते हैं, अगर ना भी पता हो तो भी। छप्पन है, पेशा अधिनियम किस समिति की सिफारिश पर आया था, तो भूरिया समिति की सिफारिश पर पेशा अधिनियम 1996 में लाया गया था। सत्तावन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक शून्य काल के संबंध में सत्य है? शून्य काल के विचार हेतु विषय पहले से निर्धारित नहीं होता, बिल्कुल सही है, प्रश्न काल में पहले से निर्धारित होता है, ठीक है। भारतीय संसद प्रक्रिया में शून्य काल का उल्लेख नहीं, ये भी सही बात है, नहीं उल्लेख है, ये मीडिया के द्वारा लाई गई थी बात ये, ठीक है। पूर्व सूचना दिए जाने के पश्चात ही सार्वजनिक महत्व का कोई प्रश्न इसमें उठाया जाता है, गलत बात है, इसमें पूर्व सूचना नहीं दी जाती है, इसीलिए इसको शून्य काल कहा जाता है। तो तीसरा गलत हो जाएगा, तो पहला और दूसरा केवल सत्य हो जाएगा, ठीक है। अट्ठावन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? अनुच्छेद उनतीस उच्चतम न्यायालय का अभिलेख न्यायालय सही है। अनुच्छेद एक सौ सैंतीस पुनर्विलोकन का अधिकार ये भी सही है। एक सौ छत्तीस विशेष इजाजत ये भी सही है। एक सौ इकतीस उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन भत्ते पेंशन नहीं है, तो यही आंसर हो जाएगा। एक सौ इकतीस में है सर्वोच्च न्यायालय का प्रारंभिक क्षेत्राधिकार और न्यायाधीश के वेतन भत्ते पेंशन अनुच्छेद एक सौ पच्चीस में है, ठीक। फिफ्टी नाइन भारतीय संविधान में पाकिस्तान से भारत को जाने वाले व्यक्तियों की नागरिकता छह में है। बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाए थे, समझाए थे जब नागरिकता का सेशन लिए थे दोस्तों। छह में है पाकिस्तान से भारत जाने वाले और सात में है भारत से पाकिस्तान आने वाले, ठीक है। दस में क्या है नागरिकता का बना रहना और ग्यारह में क्या है संसद नागरिकता के संबंध में कानून बना सकती है, ठीक। साठ है मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा के सदस्यों की संख्या न्यूनतम पचास होनी चाहिए, ठीक। इकसठवां है निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? इंसुलिन बीटा कोशिका से, है कि नहीं? अग्नाशय की बीटा कोशिका से, लैंगरहैंस की दीपिका से, है कि नहीं? ये पढ़े। ग्लूकागान अल्फा कोशिका से, ये भी सही है। प्रोजेस्ट्रॉन ग्रेफियल फॉलिकल, ये गलत हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। और सोमेटोस्टेटिन गामा कोशिका से निकलती है, सही है। ये जो प्रोजेस्ट्रॉन है यही गलत है, यही इसका आंसर हो जाएगा। और प्रोजेस्ट्रॉन निकलती है कार्पस ल्यूटियम से निकलती है, ठीक है। और ग्रेफियन फॉलिकल, जो ग्रेफियन फॉलिकल से एस्ट्रोजन नामक हार्मोन निकलता है, ये हम लोगों को ध्यान देना है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, ठीक। बासठ है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वायुमंडलीय दाब में कमी का उदाहरण नहीं है? तो पहाड़ों पर खाना देर से पकना ये उदाहरण है। वायुयान में बैठे यात्री का फाउंटेन पेन से स्याही का गिरना ये भी है वायुदाब में कमी के कारण। अधिक ऊंचाई पर नाक से खून आना वायुदाब कम होता है इसीलिए, ठीक। लालटेन की बत्ती में तेल ऊपर चढ़ना ये नहीं है, ये केशिकत्व का उदाहरण होता है, ठीक। सिक्सटी थर्ड है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। विटामिन डी को हार्मोन माना जाता है, सही है, और विटामिन ए को संक्रमण रोधी विटामिन भी माना जाता है, ये भी सही है, तो दोनों कथन इसके सही हो जाएंगे, ठीक। सिक्सटी फोर्थ है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक रुधिर के संबंध में सत्य है? यह एक तरल संयोजी ऊतक है, सही स्टेटमेंट है। क्षारीय विलयन है, सही स्टेटमेंट है, क्योंकि इसका पीएच मान 7.4 होता है, ठीक है, तो सभी कथन इसके सही हो जाएंगे। सिक्सटी फाइव है, कुछ कवकों के द्वारा एफ्लाटॉक्सिन नामक जहरीला पदार्थ उत्पन्न किया जाता है, जिससे शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? यकृत प्रभावित होता है, ठीक है। और जो लोग सुसाइड वगैरह करते हैं टॉक्सिक मटेरियल लेकर के, उनका भी जो पोस्टमार्टम होता है पता चलता है कि यकृत से ही पता चलता है कि इन्होंने जहर खा के आत्महत्या की है, ठीक है। सिक्सटी सिक्स है, कुपोषण की स्थिति का संबंध किससे? अल्प पोषण से सही है, असंतुलित पोषण से ये भी सही है, अति पोषण से ये भी सही है, मतलब उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। सिक्सटी सेवेंथ है, कथन कारण वाला है, आयोडीन युक्त नमक का सेवन थायराइड ग्रंथि के नियंत्रण में उपयोग होता है, सही स्टेटमेंट है, क्योंकि शरीर में आयोडीन की कमी से थायराइड ग्रंथि में वृद्धि होती है, ये भी सही है, और कथन कारण की व्याख्या भी कर रहा है, तो ए इसका सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक विषाणुओं में सजीवों का लक्षण नहीं है? विषाणुओं में सजीवों का लक्षण नहीं है, तो आरएनए की उपस्थिति होती है विषाणुओं में, डीएनए की भी स्थिति होती है और गुणन भी होता है, जीव द्रव्य नहीं होता है, ठीक है। जीव द्रव्य का, जीव द्रव्य में ही कोशिकांग होते हैं, जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया होता है, endoplasmic reticulum, ribosome, Golgi body, ये सब जीव द्रव्य में ही होते हैं और विषाणुओं में जीव द्रव्य नहीं पाया जाता, ठीक। सिक्सटी नाइन्थ है, प्रकाश की किरण को पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए निम्नलिखित में से किससे गुजारा जाता है? तो कांच से जल में गुजारा जाता है, ठीक। सेवेंटीथ है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रतिजैविक है? Sodium bicarbonate, alcohol, yeast, streptomycin प्रतिजैविक है, ठीक है। सेवेंटी वन है, निम्नलिखित में से कौन राज्य सरकार का प्रत्यक्ष कर नहीं है? भू राजस्व है प्रत्यक्ष कर, व्यवसाय कर है, व्यापार कर बिक्री कर नहीं, व्यापार कर और बिक्री कर अप्रत्यक्ष कर है, और गैर शहरी अचल संपत्तियों पर कर ये भी प्रत्यक्ष कर में आता है, ठीक है।
सेवेंटी टू है, मिलान करना है, क्रम से वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन कौन थे? तो पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष हम लोगों को पता होगा केसी नियोगी थे, तो पहले का तीसरा हो जाएगा, ठीक, तो पहले का तीसरा सी ऑप्शन ही, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक। और बारहवें वित्त आयोग के सी रंगराजन थे, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। और तेरहवें के केलकर, ते के, ते केलकर, ते के, ठीक, ऐसे याद कर सकते हैं। चौदहवें के कौन थे? रेड्डी थे, ठीक है। तिहत्तरवां है, कथन कारण वाला है, सेबी का कार्य प्रतिभूतियों की इनसाइडर ट्रेडिंग पर रोक लगाना है, ये सही स्टेटमेंट है, क्योंकि इनसाइडर ट्रेडिंग शेयर बाजार से संबंधित वह अवैध कार्य है जिसमें किसी कंपनी के कर्मचारी या कोई संबंधित व्यक्ति द्वारा आंतरिक सूचनाओं का उपयोग कर शेयर ट्रेडिंग किया जाता है। सही है और सही व्याख्या भी कर रहा है, ठीक है दोस्तों, ये सही हो जाएगा। चौहत्तर है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में चालू खाते पर रुपए की आंशिक परिवर्तनीयता को स्वीकार किया गया था, सही है। हवाला बाजार विदेशी मुद्रा के क्रय विक्रय के एक प्रकार का वैधानिक बाजार है, गलत हो जाएगा, और नहीं पूछा है तो दो गलत हो जाएगा। वैधानिक नहीं, काला बाजारी है ये, ठीक है, ये अवैध तरीका है हवाला बाजार में पैसा लगाना, ठीक। अगला पचहत्तर है, कौन सी योजनाएं कब लागू की गई थी बताना है। मेक इन इंडिया 25 सितंबर 2014 को लागू की गई थी, तो पहले का एक हो जाएगा। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा 2015 में आई थी, तो दूसरे का दो हो जाएगा। स्टैंड अप इंडिया 2016 में आई थी, तो तीन हो जाएगा। और प्रधानमंत्री आवास योजना 20 नवंबर 2016 में आई थी, ये भी सही लिखा हुआ, तो एक दो तीन चार इसका सही हो जाएगा। इसमें हम लोगों को डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसमें हम लोगों को स्टैंड अप योजना 6 जनवरी को लाई गई थी, ये ध्यान देना है, ठीक है। छिहत्तर है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। शेयर बाजार में कारोबार करने के लिए डीमैट अकाउंट खाता खुलवाया जाता है, बिल्कुल सही बात है, डीमटेरियलाइज्ड अकाउंट खुलवाया जाता है, ठीक। डीमैट, डीमैट खाता धारक को इसके लिए सालाना फीस देनी पड़ती है, ये भी सत्य हो जाएगा, तो दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य हो जाएंगे। सेवेंटी सेवन है, बोल्ट पीपीपी मॉडल के अंतर्गत ओ का आशय है ओन आशय है, ठीक है, बिल्ट ओन लीज ट्रांसफर होता है, ठीक। सेवेंटी एट है, the rise and growth of economic nationalism in India के लेखक बिपिन चंद्रा है, ठीक है। सेवेंटी नाइन, देश में अवसंरचना परियोजनाओं के कार्य को त्वरित करने हेतु तो राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष की स्थापना जुलाई 2015 में की गई थी, ठीक। अस्सी है, निम्नलिखित में से किस प्रकार की बेरोजगारी पूर्ण रोजगार की स्थिति में भी अर्थव्यवस्था में विद्यमान रहती है? तो घर्षण जनित बेरोजगारी हमेशा रहती है। घर्षण जनित बेरोजगारी का मतलब ये भी होता है कि एक व्यक्ति एक रोजगार को छोड़ करके दूसरे रोजगार की तलाश करने के बीच का समय घर्षणात्मक बेरोजगारी होती है, ठीक। और चक्रीय बेरोजगारी बाजार की मंदी के समय आती है, जब बाजार में उत्पादन बढ़ता है तो चक्रीय बेरोजगारी दूर हो जाती है, तो ये बाजार की स्थिति के अनुसार होता है। मौसमी बेरोजगारी ज्यादातर कृषि में होती है कि नहीं, एक सीजन के बाद दूसरे सीजन के बीच का समय मौसमी बेरोजगारी होती है। और संरचनात्मक बेरोजगारी जो कौशल, स्किल्स और जो मांग होती है उसमें गैप के कारण होती है संरचनात्मक बेरोजगारी, ठीक है। 81 हो जाता है बजट 2023 में श्री अन्न योजना का उद्देश्य मोटे अनाज के उत्पादन को बढ़ाना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है ये। बयासीवां है किसको मोटे खाद्यान्न के अंतर्गत शामिल किया जाता है? बाजरा, ज्वार, मक्का, सुरघम, ये सब होते हैं मोटे अनाज, ठीक है। 83 है निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक मूंगफली उत्पादन में शीर्ष पर है? तो गुजरात मूंगफली उत्पादन में शीर्ष पर है, ठीक। बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण इरडा, इरडाई की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर की गई थी? तो मल्होत्रा समिति की सिफारिश पर की गई थी। इरडाई की, इरडाई का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? हैदराबाद में, ठीक है। और इसकी स्थापना 2000 में की गई थी, ये ध्यान देना है। अब 85 में मानक और विशेषताओं में से कौन सा एक सही सुमेलित है ये बताना है। आईएसओ 9000 पर्यावरण, आईएसओ 14000 गुणवत्ता, आईएसओ 5001 ऊर्जा प्रबंधन, ये वाला सही है, ठीक, ये वाला सही है। और देखिए जो आईएसओ 31000 है ये खाद्य सुरक्षा प्रबंधन नहीं है, ये आपदा, ये जोखिम प्रबंधन पर है, ठीक, ये ध्यान देना है, क्योंकि हमने 31 को 13 से ये रिलेट कर लिया, क्योंकि 13 नंबर कमरा, खतरे वाला कमरा, हम लोग कहानी वहानी वगैरह पढ़े होंगे, 13 नंबर थोड़ा सा डरावना वाला है, तो 31 का उल्टा कर देंगे तो 13 आ जाएगा, आपदा प्रबंधन या जोखिम प्रबंधन का है, ठीक। 14 का पर्यावरण प्रबंधन है और 9000 का गुणवत्ता प्रबंधन हो जाएगा, ठीक है, इसका ये उल्टा लिखा हुआ है, ठीक। 86 तक उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस वर्ष तक उत्तर प्रदेश के कृषि निर्यात को दो गुना करने का लक्ष्य रखा गया है? तो 2024 तक लक्ष्य रखा गया है। और भारत में 2 ट्रिलियन निर्यात करने का लक्ष्य 2030 तक रखा गया है, ये ध्यान देना है। 87 है, निम्नलिखित में लक्ष्य प्रतिशत से अधिक वृद्धि दर प्राप्त करने वाली पंचवर्षीय योजना कौन सी थी? बहुत आसान है, 1 5 6 7 8, 5 6 7 8 और पहली रहेगी रहेगी, ठीक। तो इसमें कौन सा आ गया? तो सातवीं इसकी सही हो जाएगा, ठीक है, सत्तासी, ऐसे आप याद कर सकते हैं। I S F R Indian state forest report 2021 के अनुसार न्यूनतम वनावरण क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? हरियाणा है, ठीक। 89 है, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा निम्नलिखित में से किस वर्ष सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों को महारत्न का दर्जा दिया गया? तो 2010 में महारत्न का दर्जा दिया गया। वर्तमान में इसमें 12 कंपनियां हैं। 90 का है, निम्नलिखित में से किस प्रकार की सब्सिडी को व्यापार को आंशिक रूप से बाधित करने वाली सब्सिडी माना जाता है? तो ब्लू बॉक्स सब्सिडी को माना जाता है, ठीक। बेवरेज वक्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन सत्य है? इसमें के द्वारा बेरोजगारी के स्तर तथा रोजगार उपलब्धता के मध्य आरेखीय संबंध को प्रदर्शित किया जाता है। सही स्टेटमेंट, बेरोजगारी और रोजगार के आरेख को प्रदर्शित किया जाता है और ये दोनों का विलोम संबंध पाया जाता है, ये भी सही है। विलोम संबंध मतलब बेरोजगारी बढ़ेगी तो रोजगार घटेगा, मतलब विलोम हो गया, रोजगार बढ़ेगा तो बेरोजगारी घटेगी, तो ये विलोम संबंध हो गया, तो दोनों कथन इसके सत्य हो जाएंगे। 92 है, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट किस संस्था द्वारा जारी की जाती है? तो अंकटाड के द्वारा जारी की जाती है, United Nation Convention on Trade and Development के द्वारा, ठीक। नाइन्टी थर्ड है, भारत समावेशी नवाचार कोष की स्थापना 2014 में की गई है, ठीक है। चौरानवे है, मानव विकास सूचकांक को बनाने में निम्नलिखित में से किस एक के आधार का प्रयोग नहीं किया जाता है? शिशु लिंगानुपात यही नहीं किया जाता है दोस्तों, है कि नहीं? शिक्षा, जीवन प्रत्याशा, प्रति व्यक्ति आय, इन तीनों का किया जाता है, शिशु लिंगानुपात का नहीं किया जाता है, ठीक। पंचानवे ट्रिम्स का विस्तारित रूप ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर्स, यही वाला सही हो जाएगा, सी ऑप्शन इसका ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर्स सही हो जाएगा। 96 का देखते हैं, 60 180, 60 का 60 में आधा जोड़ेंगे 90, 90 में इसका आधा जोड़ेंगे 45 जोड़ेंगे 135 इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें देख लीजिएगा आप, चार है, इनमें सात है, लेकिन बाद में तीन नहीं है, तो इसका आंसर चार हो जाएगा, ठीक। बोतल में मदिरा है, कप में चाय है, घड़े में पानी है, गेंद में बल्ला नहीं है, यही गलत हो जाएगा और बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक है। दो संख्याओं का एलसीएफ एचसीएफ ये वाला है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, 36 गुणे दूसरी संख्या और बराबर 12 गुणे एलसीएफ गुणे एचसीएफ होता है। तो 36 बारह तिया छत्तीस हो गया और तीन गुणे तीन गुणे अड़तालीस करेंगे तो एक सौ चौवालीस आ जाएगा, तो अड़तालीस इसका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। सौवें का है दोस्तों, अल्फाबेट वाला है, सौवें का इसका आप लोग आंसर देख लीजिएगा, इसका सी है, हम लोग आंसर इसका प्रोवाइड पूरा करा देंगे, ठीक है। 101 का Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, B option इसका सही हो जाएगा, है कि नहीं। 102 है, दो अमेरिकी जा रहे हैं, एक दूसरे के बेटे का पिता है तो वो पति पत्नी है, ठीक है। 102 का पति पत्नी हो जाएगा, ठीक। 103 है, एक पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की 9 गुनी है, तब माता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की 8 गुनी है, मतलब पिता 9 गुने हैं, माता 8 गुने हैं। पिता और माता की उम्र का योगफल 51 है, तो पुत्र की उम्र क्या है, मतलब पिता दोनों की उम्र का योगफल 51 है, मान लेते हैं पुत्र की उम्र 3 है, ठीक है, तो पिता की उम्र 27 हो जाएगी और माता की उम्र आठ त्रिक चौबीस, अल्लाह यही दोनों जोड़ दे इक्यावन आ गया, है कि नहीं, तो ऑप्शन से इसको डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक। 104 का क्या है, सत्रह पाँच बाईस नौ इकतीस हो गया, इक्कीस तीन चौबीस सात इकतीस, मतलब दस छः सोलह पंद्रह इकतीस, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक है। 105 में कृष्णा अपने घर से 1 किलोमीटर पूर्व की ओर चलता है, फिर 1 किलोमीटर उत्तर की ओर चलता है, पुनः 2 किलोमीटर पूरब की ओर, फिर 3 किलोमीटर दक्षिण की ओर गया, है कि नहीं, मतलब यहाँ से फिर ये यहाँ तक 2 है, 3 किलोमीटर दक्षिण की ओर गया, फिर 3 किलोमीटर पश्चिम की ओर गया, मतलब 2 ये चला और 1 ये चला, ठीक। अब ये कितना चल दिया, अब कह रहा है कि अब उसे अपने घर पहुँचने के लिए किस दिशा में कितना चला चलना पड़ेगा, मतलब उत्तर दिशा में कितना चलना पड़ेगा, एक इधर हो गया 2, मतलब उत्तर दिशा में 2 किलोमीटर चलना पड़ेगा, ठीक।
सर्वथा भिन्न है, अंगूठी, टायर, चूड़ी, प्लेट इसमें भिन्न हो जाएगा, ठीक है। एक सौ सातवां है, किसी घड़ी में तीन बजकर बारह मिनट से छह बजे तक समय बदलने में घंटे की सुई कितने अंश घूमती है? तो घंटे की सुई तीन से छह घूमी, तीन चार पाँच छह, मतलब तीन घंटा घूमी तो नब्बे डिग्री हो गया। लेकिन ये बारह मिनट कम घूमी और एक मिनट में कितना घूमती है? छः, एक मिनट में आधा डिग्री, तो बारह मिनट में आधा डिग्री कम घूमी, तो आधा मतलब बारह का आधा छः घटा देंगे तो चौरासी इसका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। अब एक सौ आठवां है, ए की पावर एक्स, ए की पावर एक्स बराबर बी, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ए बराबर बी की पावर वन बाई एक्स हो जाएगा, ठीक है। और जब ए बराबर बी की पावर वन बाई एक्स हो गया तो ए की जगह हम ये रख सकते हैं, तो मतलब बी की पावर वाई बराबर बी की पावर वन बाई एक्स रख सकते हैं। अब बी ये दोनों बराबर हैं, अब इसमें क्या है, आधार बराबर है, तो आधार बराबर है तो घातों की हम तुलना कर लेंगे, तो y बराबर वन बाई एक्स, तो अब y इंटू एक्स बराबर वन हो ही जाएगा, है कि नहीं दोस्तों। तो जब y इंटू एक्स करेंगे तो बराबर वन आ ही जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ आठ का एक हो जाएगा, ठीक। अब एक सौ नौ है, निम्नलिखित पारितंत्रों में से किस एक की उत्पादकता सर्वाधिक होती है? तो सर्वाधिक उत्पादकता इसमें मैंग्रोव की हो जाती है, ठीक है। तो दसवां है, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की स्थापना कब की गई थी? राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में की गई थी और 2009 से इसका नाम बदलकर साक्षर भारत मिशन कर दिया गया दोस्तों, ठीक है। एक सौ ग्यारहवां है, असत्य कथन बताना है, उत्तर प्रदेश में सिंचाई नलकूप के माध्यम से की जाती है, सही है। प्रदेश में इसका प्रयोग सन 1930 में सर्वप्रथम सहारनपुर में नहीं हुआ दोस्तों, मेरठ में हुआ था सर्वप्रथम, ठीक है, ये ध्यान देना। तो दूसरा गलत है और गलत ही पूछा है, तो बी आंसर इसका हो जाएगा। 112 है, मर्कोसुर एक मुक्त व्यापार संगठन है, ये कहां पर है? ये दक्षिण अमेरिका में है दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान देना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। दक्षिण अमेरिका आप इसको याद कर सकते हैं ऐसे बापू नामक ट्रिक से। तो बापू मतलब बी से ब्राजील हो गया, ए से अर्जेंटीना हो गया, पी से पराग्वे हो गया और यू से उरुग्वे हो गया, ठीक है। इस तरीके से आप मर्कोसुर को याद कर सकते हैं। 113 है, गोमती नदी किस स्थान पर गंगा नदी में मिल जाती है? दोस्तों गोमती नदी गाजीपुर में आके गंगा नदी से मिलती है और ये पीलीभीत के फुल्लर झील से निकलती है और गाजीपुर में ये कैथी गांव में आकर के मिल जाती है, ठीक। 114 है, non fire plastic clay Uttar Pradesh के किस क्षेत्र में पाया जाता है? मकरी एवं खोह क्षेत्र में ही, मिर्जापुर में ही यह पाया जाता है, ठीक है। सोनराई क्षेत्र दोस्तों तांबा के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, सोनराई क्षेत्र तांबा के लिए और भीकमपुर सोना के लिए, सोना आ जाएगा तो भीख नहीं मांगना पड़ेगा, ठीक है, फिर भी लोग भीख मांगते हैं। भीकमपुर क्षेत्र सोना के लिए प्रसिद्ध है और कजराहट दोस्तों सोनभद्र का डोलोमाइट के लिए प्रसिद्ध है, ठीक, ये हम लोगों को ध्यान देना है, ठीक है। 115 है, प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंतर्गत उत्तर प्रदेश एलिफेंट रिजर्व की स्थापना कब की गई थी? तो सितंबर 2009 में की गई थी। एलिफेंट योजना प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 में आया था, ठीक है।
116 है, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल कार्यशील जनसंख्या के कितने प्रतिशत लोग कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र में लगे थे? तो उनसठ दशमलव तीन प्रतिशत लगे हुए थे, ठीक है। 117 देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश औद्योगिक निवेश एवं रोजगार प्रोत्साहन नीति 2017 के तहत राज्य निवेश प्रोत्साहन बोर्ड का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया? तो मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में किया गया है, ठीक है। 118 है, Indian Institute of Handloom Technology अवस्थित है वाराणसी। इसको देखते ही हमको एक बार में याद हो गया था, क्यों? क्योंकि हमने रिलेट कर लिया हैंडलूम मतलब हथकरघा, हथकरघा मतलब कबीरदास, और कबीरदास बनारस में पैदा हुए थे। कबीरदास के माता पिता नल, नीरू और नीमा नामक जुलाहे थे जो हथकरघा नामक काम करते थे, है कि नहीं? तो ऑटोमेटिक हमारा इनसे संबंध तुरंत बन गया था, ठीक। तो हमको हैंडलूम ये याद हो गया वाराणसी। 119 से जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किस एक की जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर सर्वाधिक थी? बहुत इंपॉर्टेंट है, दादरा एवं नगर हवेली की थी, ठीक। 120 है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति सोनभद्र में नहीं पाई जाती? तो सोनभद्र में दोस्तों सहरिया नहीं पाई जाती है, ठीक है, और बाकी पहरिया, बैगा, खरवार पाई जाती है सोनभद्र में। 121 अप्रैल 2023 में किस देश द्वारा बड़ी बिल्लियों के लिए इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस के गठन की घोषणा की गई थी? भारत के द्वारा सात बड़ी प्रजातियां बिल्ली की इसमें समाहित किया गया है। 122 अप्रैल 2023 में कौन सा यूरोपीय देश नाटो का इकतीसवां सदस्य बना? तो फिनलैंड बना है इकतीसवां सदस्य, ठीक है। 123 अप्रैल 2023 में क्रिस्टीना कोच मिशन आर्टेमिस 2 के तहत चंद्रमा पर जाने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनी। वह किस देश की है? तो यूएसए की है। और पहली महिला अंतरिक्ष यात्री वेलेंटीना तेरेश्कोवा थी, और ये चंद्रमा पर जाने वाली पहली महिला है, कोच है, ठीक है। ये ध्यान रखना, भारत की पहली कल्पना चावला थी। 124 अप्रैल 2023 में किस पूर्वोत्तर भारतीय राज्य क्षेत्र किबूथू जहां आया अरुणाचल प्रदेश, हम लोग पढ़े हैं किबूथू सत्तानवे डिग्री 25 मिनट पर किबूथू नामक गांव अरुणाचल प्रदेश पर उस अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, जो सबसे पूर्वी हिस्सा है, और वहीं से वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम की शुरुआत की गई थी। और अड़सठ डिग्री सात मिनट पर गुजरात का गौर माता जी, ठीक है। 125 से अप्रैल 2023 में वर्ल्ड ट्री रिच सिटी में भारत के किस शहर को शामिल किया गया था? तो मुंबई को शामिल किया गया है, ठीक है। 126 है, हाल ही में देश के पहले पीएम मित्र पार्क की स्थापना तमिलनाडु में हुई है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है दोस्तों, ठीक। 127 अप्रैल 2023 में आयोजित वर्ल्ड वैक्सीन कांग्रेस 2023 में भारतीय वैक्सीन निर्माता कंपनी भारत बायोटेक को वैक्सीन इंडस्ट्री एक्सीलेंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इस सम्मेलन का आयोजन वॉशिंगटन यूएसए में, अभी पिछले क्लास में पढ़े थे, एक जल सम्मेलन हुआ था न्यूयॉर्क में, ठीक है, ये ध्यान देना है। 128 प्रसिद्ध टाइम पत्रिका द्वारा अप्रैल 2023 में जारी टाइम सौ रीडर पोल में किस भारतीय बॉलीवुड के अभिनेता को शीर्ष स्थान पर शाहरुख खान को दिया गया शीर्ष स्थान, ठीक है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट।
एक सौ उनतीस है अप्रैल 2023 में निम्नलिखित में से किस देश को यूएनसीसी की अध्यक्षता, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की अध्यक्षता रूस को सौंपी गई है, ठीक। 123, 130 है अप्रैल 2023 में निम्नलिखित में से कौन श्रीलंका एवं न्यूजीलैंड के मध्य खेली गई पुरुषों की टी ट्वेंटी श्रृंखला में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अंपायर बनी है? तो किम कॉटन बनी है, ठीक है। 131 है अप्रैल 2023 में कोप इंडिया 2023 नामक वायुसेना अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच में होता है। 132 है अप्रैल 2023 में केंद्र सरकार द्वारा टीवी सोमनाथन समिति का गठन किया गया, किसका, जिसका उद्देश्य था नेशनल पेंशन प्रणाली की समीक्षा करना, ये वाला था। और पिछले क्लास में हम लोग पढ़ चुके थे हिंडनबर्ग मामले की जांच के लिए ए एम सप्रे, है कि नहीं, हम लोग पिछली क्लास में पढ़ चुके थे, ए एम सप्रे थे उसके। एक सौ तैंतीस, एक सौ तैंतीस है अप्रैल 2023 में निम्नलिखित मध्य अमेरिकी देशों में से किसने क्रिप्टो फर्मों को लाइसेंस देने की पहल शुरू की है? तो अल सल्वाडोर ने शुरू की है, ठीक। 134 अप्रैल 2023 में निम्नलिखित में से किस देश ने व्यापक पैमाने पर निवेश परियोजनाओं को आमंत्रित करने हेतु गोल्डन लाइसेंस पहल की शुरुआत की है? तो गोल्डन लाइसेंस पहल की शुरुआत बहरीन ने की है, ठीक है। एक सौ पैंतीसवां जाता है अप्रैल 2023 में निम्नलिखित में से किस देश से अपने नागरिकों को सुरक्षित निकालने हेतु भारत सरकार ऑपरेशन कावेरी, बहुत इंपॉर्टेंट है, सूडान से, ठीक है, ऑपरेशन दोस्त तुर्की। 136 अप्रैल 2023 में शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के रक्षा मंत्रियों की बैठक का आयोजन किया गया नई दिल्ली में, ठीक है। एक सौ सैंतीस है निम्नलिखित में से किस तिथि को वैश्विक बौद्धिक संपदा दिवस मनाया गया? 26 अप्रैल को मनाया गया है, ठीक। एक सौ अड़तीस है अप्रैल 2023 में किस ग्रह के विस्तृत अध्ययन हेतु तो यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ईएसए, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा जूस मिशन प्रारंभ किया, जे से जुपिटर होता है, ठीक है, तो जुपिटर मतलब बृहस्पति हो जाएगा इसका आंसर, ठीक। एक सौ उनतालीस अप्रैल 2023 में कम्बम पन्नीर थ्राचाई अंगूर को जीआई टैग प्रदान किया गया, यह किस राज्य में? कम्बम तमिलनाडु आ जाता है, ठीक है। कम्बम, कम्बन रामायण भी थी एक, ठीक है, संगम साहित्य में, ठीक, ये हम लोग देखते हैं। 140 है अप्रैल 2023 में भारत और श्रीलंका में स्लाइनेक्स हुआ है, ये स्लाइनेक्स नौ सैनिक अभ्यास होता है, ठीक है, इंडिया श्रीलंका, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से हम लोग 140 क्वेश्चन पूरा फुल एक्सप्लेनेशन के साथ, MPPING के साथ कवर किए हैं। उम्मीद करते हैं आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ आएगा। और कोई भी अगर रिक्वायरमेंट हो, कोई भी फीडबैक हो, आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, उस पर तुरंत काम किया जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं सेशन आपको पसंद आया होगा। सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और दोस्तों मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।